guru gobind singh ji महाराज जी का कोई कार्टून बनाए, वो कार्टून वाले पर्सनैलिटी है ही नहीं। मर के जाना है उस महाराज को मुंह दिखाना है, इधर तीन सितारे नहीं चलने वाले, उधर उधर आम आदमी पार्टी का कार्ड नहीं, बीजेपी का कार्ड नहीं, कांग्रेस का कार्ड नहीं, कुछ नहीं कार्ड चलने वाला है। अकाल तख्त साहब के जथेदार, क्या पावर है मालूम है वाहिगुरु, वो पावर क्या है, स्थान क्या है, कुछ कर नहीं रहा है। guru gobind singh ji महाराज को वाहिगुरु कार्टून अगर कोई बनाए, आड़ा टेढ़ा अगर मुंह डाले ना, कोई एफ आई आर नहीं हो रहा है, मेरे को समझ में ये नहीं आ रहा है वाहिगुरु। सच्ची अगर मैं हैदराबाद में होता ना तो वाहिगुरु एफ आई आर वहां पे ले लिए होते, यहाँ क्यों नहीं ले रहे। वीडियो डिलीट करने से पाप नहीं धुलता, जब तक उस गुनाह का माफी नहीं मांगता है सॉल्यूशन नहीं निकलता है। अगर उनको कोई कार्टून बनाए ना तो वाहिगुरु आप लोग अगर इस चीज में नहीं साथ दे रहे हो ना तो ना टेको मत्था गुरु ग्रंथ साहिब जी की इधर, ये सारों के लिए बोल रहा हूं, मत टेको, जाओ कहीं और चले जाओ। इसका जमीर जग गया वाहिगुरु। सिंघो कौन से एसी के नीचे सोए हो यार? नहीं है बाप guru gobind singh ji महाराज, बाप बदले क्या? संत जरनैल सिंह जी खालसा भिंडरा वाले शहीद होते 1984 में, अपना हक मांगते मांगते वाहिगुरु। शरीर का मरना मौत नहीं, जमीर का मरना मौत है। मर गया है सबका जमीर।
Punjabi Lok Channel ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਤਮਾਮ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਹਰਜੀਤ ਗਰੇਵਾਲ। dr vivek bindra ਵੱਲੋਂ ਸ਼੍ਰੀ guru gobind singh ji ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਕਾਰਟੂਨ ਦੀ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਜਿਹੜੀ YouTube ਤੇ ਪਾਈ ਗਈ ਸੀ, ਉਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਿੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਰੋਸ ਪਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵਾ ਅਤੇ vicky thomas ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਬੰਬੇ ਤੋਂ ਆ ਕੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਅੱਜ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਅ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਸੀਪੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਮੰਗ ਪੱਤਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਵਾ। ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ, vicky thomas ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ। vicky thomas ਜੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਫਤਿਹ ਸਾਂਝੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ।
ਅ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਡਾਕਟਰ ਬਿੰਦਰਾ ਨੇ ਸ੍ਰੀ guru gobind singh ji ਦਾ ਕਾਰਟੂਨ ਬਣਾਇਆ ਵਾ, ਉਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ?
बेअदबी वाहिगुरु, बेअदबी, ये एक प्रकार का बेअदबी है। कार्टून एनिमेटेड वाहिगुरु, वो पर्सनैलिटी का वाहिगुरु जो वर्ल्ड में सिर्फ एक फादर ऑफ ऑल वाहिगुरु, जिन्होंने सरबंसदान वाहिगुरु, आगे पीछे कुछ नहीं वाहिगुरु, एक फौज के साथ खालस खालसा फौज तैयार बर तैयार वाहिगुरु। 1699 में वाहिगुरु ये खालसा पंथ का स्थापना, पांच प्यारों के हाथों अमृत शक्कर वाहिगुरु खालसा।
ये जो मिट्टी है वाहिगुरु, आज ये जो पंजाब है वाहिगुरु, जिसको तरीके से वाहिगुरु काटा गया है, जो पंजाब, जो महाराजा रंजीत सिंह जी ने जो वाहिगुरु पंजाब राज, शेर है पंजाब वाहिगुरु, यहाँ पर एक निशान साहब चूला था वाहिगुरु भाई विनोद जी के हाथों। बाबा बंदा सिंह बहादुर ने जब खंडा खड़काया था वाहिगुरु, यही है वो पंजाब। आज वो पंजाब ना वाहिगुरु ढल रहा है। क्यों ढल रहा है? क्योंकि वाहिगुरु हमने महाराज का वाहिगुरु जो प्रथा है उसको गायब ही कर दिया है। आज तीन तीन तखत साहब है वाहिगुरु पंजाब में, तीन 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 तखत साहब में वाहिगुरु दसम महाराज है ही नहीं। क्यों नहीं है दसम महाराज? जहां पर दसम महाराज ही नहीं, वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह भी मत बोलो। जहां पर दसम महाराज नहीं, वहां पर आज्ञा भई अकाल की तब्बे चलायो पंथ, सब सिखन को हुक्म है गुरु मान्यो ग्रंथ। ये बोलने वाले नौ गुरु जो स्टार्टिंग के वो नहीं, सिर्फ एक जो नौ गुरु है उनको पिता नहीं लगता, सिर्फ एक सरबंसदानी दशमेश पिता guru gobind singh ji महाराज। पांच पैसे, एक नारियल, एक चंदन का टीका हजूर साहिब के मिट्टी पे गुरु ग्रंथ साहिब जी को गुरता गद्दी दिया वाहिगुरु। वहां पर वाहिगुरु आज तीन तीन तखत साहब है, नहीं इनकम्प्लीट। वही देखो वाहिगुरु हजूर साहिब अबचल नगर नांदेड़ महाराज का प्रथा, बकरे भी झटकते वाहिगुरु, बेअदबी क्यों नहीं होता है वहां पर? आज इतना आगे पीछे घूम रहा हूं वाहिगुरु, चलो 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 चलो, कोई आ ही नहीं रहा SGPC की तरफ से, क्यों नहीं आ रहे? एक क्वेश्चन वाहिगुरु, ये वर्ल्ड के सारे सिख जितने भी है दुनिया में, हाँ वाहिगुरु मैं क्रिश्चियन वाहिगुरु, अमृत नहीं छका वाहिगुरु, क्योंकि मैं केशधारी हिंदू नहीं हूं। अपना हक मांगो। संत जरनैल सिंह जी खालसा भिंडरांवाले शहीद होते 1984 में, अपना हक मांगते मांगते वाहिगुरु, शरीर का मरना मौत नहीं, जमीर का मरना मौत है। मर गया है सबका जमीर, पिता बदल दिए, मर्यादा को क्यों तोड़ना। 84 में इधर अटैक हुआ, टैंक तोप सब चढ़ा, लेकिन तखत श्री नांदेड़ हजूर साहब अबचल नगर नांदेड़ में एक पत्ता तक नहीं हिला। क्यों? महाराज विराजमान, सवा लाख उधर है, उधर धर्म परिवर्तन नहीं होता है, कोई क्रिश्चियन कन्वर्ट नहीं करा रहा है, इधर ही हो रहा है पंजाब में। क्यों? सोचो वाहिगुरु, हम महाराज को नहीं भूलो, महाराज का प्रथा। इधर बाबा दीप सिंह जी बिना शीश के वाहिगुरु जंग लड़े, किनके थापड़ी से? guru gobind singh ji महाराज जी के थापड़ी से। ये दो साल का वाहिगुरु मैं हेमकुंड साहिब गया था मत्था टेकने। हेमकुंड साहिब से मत्था टेक के सोचा हरमंदर साहब आओ मत्था टेकने। और एक चीज़, मेरा एक इन्वेस्टिगेशन था जलंधर में, क्योंकि मेरे पे दो दो पर्चे फटे वाहिगुरु पंजाब पुलिस से 295 ए। तो उसका वेरीफाई इसके लिए आया था, इन्वेस्टिगेशन के लिए आया था मैं। जमानत था वाहिगुरु, एक वीर जमानत दिया, जो वीर जलंधर का वीर है मेरा मन्नू दोसांझ, वो जमानत दिया। वो चक्कर में मैं मैंने बेद भी देखा। guru gobind singh ji महाराज जी का कोई कार्टून बनाए, वो कार्टून वाले पर्सनैलिटी है ही नहीं। चौदह जंगे लड़ा है महाराज ने। वर्ल्ड में एक ही फादर अपनी आंखों के सामने चार नूर को खोया, चार नूर पंथ के लिए वार दिए। अभी तो जागो जमीरो, जगाओ। मर के जाना है उस महाराज को मुंह दिखाना। इधर तीन सितारे नहीं चलने वाले, उधर उधर आम आदमी पार्टी का कार्ड नहीं, बीजेपी का कार्ड नहीं, कांग्रेस का कार्ड नहीं, कुछ नहीं कार्ड चलने वाला है। उधर सिर्फ महाराज का प्रथा चलेगा, वो है झटका। सोचो वाहिगुरु, जमीर जागो। मेरा काम है बोलना वाहिगुरु सच, मरते दम तक बोलूंगा, चाहे दुनिया इधर से उधर क्यों ना हो जाए। वाहिगुरु।
ਪਰ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਵਿੱਕੀ ਥੋਮਸ ਜੀ, ਅ, ਤੁਸੀਂ ਬੰਬੇ ਤੋਂ ਆ ਕੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਇੱਥੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਆ ਕੇ ਕੰਪਲੇਂਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਅ, ਬੇਅਦਬੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ, ਬੇਅਦਬੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ,
ਪਰ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਅ, ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਧੁਰਾ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਵਾ SGPC, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੈੱਡ ਆਫਿਸ ਆ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਹਜੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਉਸਦੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕਿ ਉਸ 'ਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ।
ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਤੇ?
SGPC ਗੁਰਦੁ ਸਿੱਖ ਗੁਰ ਸ਼ਿਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ, ਸ਼ਿਰੋਮਣੀ ਚਰਚ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ तो नहीं है ना? क्यों नहीं करते वाहिगुरु? इतना बड़ा संगठन है SGPC वाहिगुरु, इतना पावरफुल, कितना पावर है मालूम है तख्त sri akal takht sahib में 52 हिंदू राजाओं को ग्वालियर से रिहा करने वाले गुरु हरगोबिंद साहिब जी, मीरी पीरी दे मालक। आज हम एक बंदी सिंहों को रिहा नहीं कर पा रहे। आप बड़े बड़े बैनरों में गुरुद्वारे के बाहर लगाओ, ऐसे ही करते रहो वाहिगुरु, कोई मतलब नहीं। अकाल तख्त साहब के जत्थेदार, क्या पावर है मालूम है वाहिगुरु? वो पावर क्या है, स्थान क्या है, कुछ कर नहीं रहा है। सबसे बड़ा उदाहरण साध संगत जी ये लो, मुंबई में प्रोग्राम था पास्टर बजिंदर सिंह का, धर्म परिवर्तन करने आ रहा था मुंबई में। डेट भी नोट कर लो, 12 में, 19 में और 24 में, तीनों का तीनों का प्रोग्राम ही होने नहीं दिया। मैंने अकेले ने नहीं, मैंने पहली बार महाराज के पांच सिंहों का पावर देखा। पांच सिंह नवी मुंबई के एक होकर टोटल 98 गुरुद्वारे का लेटर सीधा राजभवन में गए, राज्यपाल से मिले वाहिगुरु।
First personality governor of Maharashtra, उसके बाद कमिश्नर ऑफ पुलिस मुंबई, उनको दिए लेटर कि ये प्रोग्राम नहीं होना चाहिए। ये औरंगजेब ये जो काम किया धर्म परिवर्तन, वही काम ये लोग कर रहे। हिंदू से क्रिश्चियन, सिख से क्रिश्चियन, टर्बन झुक, झुकाया जा रहा वाहिगुरु, इसे रोकना है। मुंबई में होने नहीं दिया। ये तो पंजाब है, इधर ही इनका हेडक्वार्टर है, इधर ही मेरे को आके साइन करना पड़ रहा है जलंधर में। क्यों? क्रूसेड इधर ही हो रहा है अमृतसर में। अमृतसर साहिब होली सिटी तुम्हारे सीने में प्रोग्राम रख रहा है, तुम नहीं रोक पा रहे। मर्द हो तुम लोग, सोचो क्या है, इमेजिन करो कि कौन से ट्रैक पे चल रहे हो वाहिगुरु। क्यों नहीं कर सकते? सब एक होकर चलो। जब यही धर्म परिवर्तन कराने के लिए औरंगजेब ने कश्मीरी पंडितों के लिए वाहिगुरु किया ना, तो कश्मीरी पंडितों वाहिगुरु पहुंचे थे अनंतपुर साहिब। नौ साल का सिर्फ महाराज, नौ साल के क्या सोच रहेगा? इन्हीं कश्मीरी पंडितों के लिए पिता आपसे बड़ा और कौन जो इनका धर्म का रक्षक करेगा। ये महाराज का सोच, guru gobind singh ji महाराज जहां ये मत्था टेकता है, उसी के लिए वाहिगुरु ये सब कुछ कर रहा हूं मैं, उसी के लिए वाहिगुरु मैं जी भी रहा हूं। महाराज का प्रथा, महाराज का जो धर्म परिवर्तन, इसको रोको। पंजाब एक गढ़ बन रहा है वाहिगुरु, इसे रोको। पंजाब डूब रहा है।
ਵਿੱਕੀ ਥੋਮਸ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਵੀ ਅ, ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬਲਜਿੰਦਰ ਪਾਸਟਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬੋਲੇ ਸੀ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ 295 ਦਾ ਪਰਚਾ ਦਰਜ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ, ਪਰ ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਸ- ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਿਵੇਂ ਕਾਰਟੂਨ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਡਾਕਟਰ ਬਿੰਦਰਾ ਵੱਲੋਂ, ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਪਰਚਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ?
हाँ जी, यस यस यस,
ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਦੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਪੁਲਿਸ ਸਟੇਸ਼ਨ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਪੁਲਿਸ ਸਟੇਸ਼ਨ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ ਨਗਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਕਹਿੰਦਾ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਦੀ ਨਗਰੀ ਆ, ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦਾ, ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਮਿਲੂਗਾ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ?
वाह, वही मेरे को समझ में नहीं आ रहा वाहिगुरु। ये लॉ, ये संविधान सबके लिए इक्वल है। ये एडवोकेट के ऑफिस में ये सबके लिए इक्वल है। मैंने बजिंदर सिंह के बारे में बोला, जबकि वो ब्लैक मैजिक करता है। पास्टर अपने आप को बोलता है, पास्टर ने सिंह नहीं हटाया अभी तक। वो एक बार हाथ घुमाता है तो डेढ़ सौ लोग उड़ के गिर जाते हैं, मुर्दों को जीवित करता है। तब मैंने बोला महाराज का प्रथा के बारे में, जो बकरे महाराज ने झटकाए वो प्रथा मैंने बोला अनंतपुर साहिब गुरु की नगरी में, और मेरे पे एक नहीं दो एफ आई आर होता है। और वाहिगुरु मेरे को इतना बुरा लग रहा है, ये पंजाब, यहां पर वाहिगुरु एफ आई आर नहीं ले रहे, किन के लिए? guru gobind singh ji महाराज को वाहिगुरु कार्टून अगर कोई बनाए, आड़ा टेढ़ा अगर मुंह डाले ना, कोई एफ आई आर नहीं हो रहा है। मेरे को समझ में ये नहीं आ रहा है वाहिगुरु। सच्ची अगर मैं हैदराबाद में होता ना तो वाहिगुरु एफ आई आर वहां पे ले लिए होते, यहां क्यों नहीं ले रहे? मैं किसके लिए लड़ रहा हूं वाहिगुरु? जो ऑफिसर इधर है पी एस पंडाल, मेरे को तू तड़ाक से बात करता है, बोलता है तू मुंबई जा, इधर मत रह। अगर मेरा कुछ चोरी होता है पर्स वगैरह, मैं इधर कंप्लेंट दूंगा ना। मेरा महाराज तो इधर भी विराजमान है, गुरु ग्रंथ साहिब जी जिस स्थान पर विराजमान, वो सिर्फ और सिर्फ गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज जी का स्थान रहेगा, सिर्फ और सिर्फ महाराज का। उन्होंने ही मेरे को बोला कि नहीं ये तुम्हारा मैटर नहीं, तुम जाओ मुंबई जाके एफ आई आर करो। क्यों भाई, मैं इधर ही एफ आई आर करूंगा भी और जाऊंगा अमृतसर तब छोड़ के जब उस दोगले पे विवेक बिंद्रा जा, दुनिया के किसी भी आदमी के पास जा, सब नपुंसक रहेंगे, सिर्फ एक सरबंसानी दशमेश पिता गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज वो ही तुझे माफ कर सकते। बस पांच सिंह गुरु ग्रंथ साहिब जी की तरफ मत्था टेक के हाथ जोड़ के मांग उधर बेनती कर तो तेरे को एक वर्ड मिलेगा, वो है सिर्फ और सिर्फ क्षमा। नहीं तो तेरे को कभी किधर भी जा, किसी के भी गोदी में जा, तेरे को सॉल्यूशन है ही नहीं वाहिगुरु। मेरे को ये चीज का है, पंजाब में एफ आई आर नहीं हो रहा है। 295 का धारा क्या है? रिलीजियस सेंटिमेंट्स को हर्ट करना। बजिंदर सिंह कोई गुरु है क्या कि गुरु बनाया तुम लोगों ने? गुरु तो नहीं है ना। उस दोगले के बारे में बोलूं तो मेरे पे दो एफ आई आर, वो कार्टून उसका फोटो डालता है गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज जी का, कोई एफ आई आर नहीं। क्यों? जमीरे जागो, मर चुके हो, खोखले हो चुके हो तुम लोग यार, शी शर्म करो। मेरे को तो, मैं तो प्राउड फील करता है। मेरा पिता का फोन आया सुबह सुबह, मालूम है क्या बोलता है मालूम है मेरा पिता? जब तक एफ आई आर नहीं होता आना नहीं मेरे घर पे वापस। क्या प्राउड होता है कि मेरे फादर भी मेरे को सपोर्ट करते हैं। कटने के लिए तैयार हूं मैं महाराज के लिए। वाहिगुरु अमृत शका वाहिगुरु। लेकिन फिर भी देखो महाराज ने दिया हुआ थापड़ी, दुनिया ने तो शका अमृत, अब तो खड़े हो जाओ। वाहिगुरु
ਗੱਲ ਕਰੀਏ vicky thomas ਜੀ, ਹੁਣ ਅਗਲੀ ਕੀ ਰਣਨੀਤੀ ਹੋਊਗੀ? ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਡੀਸੀਪੀ ਸਾਹਿਬ ਦਫ਼ਤਰ ਗਏ ਸੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਪੁਲਿਸ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦਫ਼ਤਰ ਅੱਜ ਹੋ ਕੇ ਆਏ ਹੋ, ਕੀ ਰਣਨੀਤੀ ਕੀ ਹੈ? ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਲੇ ਹੀ ਜਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਲੜਾਈ ਲੜ ਰਹੇ ਹੋ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੇਅਦਬੀ ਹੋ ਰਹੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਬੇਅਦਬੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਅੱਜ ਕਾਰਟੂਨ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਵਾ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ
ਪਰ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਹੋਰ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਨਾਲ ਖੜੀਆਂ ਅੱਜ? ਅੱਜ ਲੋੜ ਹੈ ਸਾਡੀ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੀ ਲੋੜ ਖੜ੍ਹਨ ਦੀ। ਤੁਸੀਂ ਕ੍ਰਿਸਚਨ ਭਾਈਚਾਰੇ ਤੋਂ ਹੋ ਕੇ ਅੱਜ ਸਿੱਖ ਭਾਈਚਾਰੇ ਨਾਲ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ, ਮੋਢੇ ਨਾਲ ਮੋਢਾ ਲਗਾ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ, ਪਰ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਥ ਦੇ ਰਹੀਆਂ?
ਵਾਹਿਗੁਰੂ।
ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਅਗਲੀ ਰਣਨੀਤੀ ਕੀ ਹੋਊਗੀ ਜੇਕਰ ਪਰਚਾ ਨਹੀਂ ਦਰਜ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਅਗਲੀ ਰਣਨੀਤੀ ਕੀ ਆ? ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸੋ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਡਾਕਟਰ ਬਿੰਦਰਾ ਵਾ, ਉਹਨੇ ਜਿਹੜੀ ਆ YouTube ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਆ ਵੀਡੀਓ ਡਿਲੀਟ ਵੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਤੇ ਬਾਰੇ?
डिलीट की वीडियो डिलीट करने से पाप नहीं धुलता। जब तक उस गुनाह का माफी नहीं मांगता है सॉल्यूशन नहीं निकलता है। और रही बात वाहिगुरु रणनीति आगे का, मैं अकेला नहीं हूँ वाहिगुरु, महाराज के जितने बच्चे ना, ये वही guru gobind singh ji महाराज है। चार को खोने के बाद भी क्या बोलते मालूम है? इन पुत्रन के शीश पर वार दिए सुत चार, चार मोए तो क्या हुआ, जीवित कई हजार, रोए नहीं। आज बड़े बड़े जितने भी है वाहिगुरु, उनका एक ही, हाय मेरा पुत्र को क्या हुआ, हाय मेरा पुत्र को क्या हुआ। आज कार सेवा वाले बाबा जी, आज निहंग सिंह वाले जितने भी वाहिगुरु, चाहे बुड्ढा दल जी हो गया वाहिगुरु, संप्रदाय दल बाबा विधि चंद जी हो गया वाहिगुरु, जितने भी वाहिगुरु दमदमी टकसाल हुए वाहिगुरु, निरंकारी जितने भी है वाहिगुरु, एक चीज है, बाप तो सिर्फ एक ही है ना, कि बाप अलग है। अगर उनको कोई कार्टून बनाए ना तो वाहिगुरु आप लोग अगर इस चीज में नहीं साथ दे रहे हो ना, तो ना टेको मत्था गुरु ग्रंथ साहिब जी की तरह, ये सारों के लिए बोल रहा हूं, मत टेको, जाओ कहीं और चले जाओ, या तो एक बार खुद जाके नील डाउन होके बोलो वाहिगुरु मैं सही किया, मैं आपके खिलाफ लड़ा नहीं, मैं सही किया। महाराज आपको उधर क्या बोलेंगे एक बार सुन के भी तो देखो, किनके नाम पे सब कुछ है। महाराज ने बोला आज्ञा भाई अकाल की तब्बे चलायो पंथ, सब सिखन को हुक्म है गुरु मान्यो ग्रंथ, यानी एक ही गुरु है। आज मालूम पड़ा कोई डेरा या कोई बाबा काम नहीं आया, कोई महापुरुष मेरे को दिखा नहीं। बाप के लिए लड़ना पड़ता है, बाप के लिए मैं माँ कसम कटने के लिए भी तैयार हूं। जो माँ मुझे सातवीं में छोड़ के चली गई, मैं कभी नहीं अपना बाप बदलूंगा। मेरा सिर्फ एक बाप जिन्होंने इसको साजा है, ये खालस को साजा है, और इसको मैं वाहिगुरु मेरे जीते जी मैं मिटने नहीं दूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। मैं ना हिंदुओं को धर्म परिवर्तन करता देखूं क्रिश्चियन की तरफ, मैं ना दस्तारों को, बेअदबी दस्तारों का जो पंजाब में हो रहा है, कोई पास्टर नहीं करेगा, मेरे जीते जी वो होने नहीं दूंगा, चाहे दुनिया इधर से उधर क्यों ना हो जाए। मैं कोशिश ही कर रहा हूं लड़ने का, क्योंकि ये आ जाता है बीच में। अगर ये ना होता ना आज, अगर ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ना होता ना आज, राज सिर्फ एक ही का होता है, वो सिर्फ और सिर्फ खालसा राज, झूलते निशान रहे पंथ महाराज के, सिर्फ एक ही। लेकिन ये है, इसका वाहिगुरु एक धार है, वो, वो हम वो फॉलो करते, उसके हिसाब से हम चलते। आज हमें मांग पत्र देना पड़ता है, अगर वो ये कॉन्स्टिट्यूशन नहीं होता तो बकरे के जगह पे उसको झटका डालते, क्योंकि बेअदबी, बेअदबी को अगर एक, एक चीज से अगर रोका जाए ना झटका, आइंदा कभी कोई बेअदबी नहीं करेगा। उदाहरण सबसे बड़ा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को मैं देना चाहूंगा, ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन वाहिगुरु, रेपिस्ट, रेपिस्ट अगर वो प्रूफ हो जाता है कि वो मेडिकल है वाहिगुरु, कि रेप किया है उन्होंने, मेडिकल में प्रूफ हो जाता है, बकरे की जगह पे एक बार झटकाओ, वो ही खून से तिलक चढ़ाओ शस्त्रों पे, आइंदा कभी रेप नहीं कर पाएगा कोई। क्योंकि एक माँ के पेट से मैं भी पैदा हुआ है, एक माँ के पेट से ये वीर भी जो इंटरव्यू ले रहा है वो पैदा हुआ है। एक माँ के बिना ना वर्ल्ड अधूरा है। रेप ये जो है वो सब चीज़ के लिए एक झटका प्रथा होएगा ही नहीं वाहिगुरु रेप। वाहिगुरु।
ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ।
ਇਹ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਵਿੱਕੀ ਥੋਮਸ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਅੱਜ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਪੁਲਿਸ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਮੰਗ ਪੱਤਰ ਦੇ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਬਿੰਦਰਾ ਦੇ ਖਿਲਾਫ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਕਾਰਟੂਨ ਬਣਾਇਆ ਵਾ ਉਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਖ ਭਾਈਚਾਰੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਰੋਸ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਵੀ 295 ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਰਚਾ ਵਾ ਜਲਦ ਤੋਂ ਜਲਦ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਜਿੰਨ ਚਿਰ ਪਰਚਾ ਨਹੀਂ ਦਰਜ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਉਹ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ 'ਤੇ ਰਹਿਣਗੇ ਅਤੇ ਪਰਚਾ ਹੀ ਦਰਜ ਕਰਾ ਕੇ ਜਾਣਗੇ। ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਮੈਂ ਹਰਜੀਤ ਗਰੇਵਾਲ, Punjabi Lok Channel, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ।